Hello everyone, welcome to DC Teachers Academy. तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं plate tectonic theory के बारे में। ये जो थ्योरी है आपके कोई भी एग्ज़ाम जो आपका geography से रिलेटेड है, जैसे ugc net है, assistantprofessor है या पीजीटी का एग्ज़ाम है या आपका uppsc optional का एग्ज़ाम है, सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो जैसा कि आपको पता है कि हमारे इस चैनल के माध्यम से आपको फ्री ऑफ कॉस्ट जो पूरा कोर्स है, स्पेशली ugc net और assistantprofessor का, वो बिल्कुल फ्री दिया जा रहा है। तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और मैक्सिमम लोगों के साथ शेयर करना है, ठीक है। मैं कोशिश ये करता हूँ कि आपको इसके अलावा किसी भी बुक से कोई भी चीज़ पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े। सारा कंटेंट मैंने आपको इस वीडियो में दे दिया है, मतलब कोई भी चीज़ कोशिश मैंने ये की है नहीं छूटी है। और ये जब आपकी जियोमॉर्फोलॉजी यूनिट आपकी ख़त्म हो जाएगी तो मैं इसके क्वेश्चंस भी आपको प्रैक्टिस कराऊंगा। तो देखना अगर उन क्वेश्चंस, जो क्वेश्चंस आपके पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर, इन वीडियो से अगर बाहर आता है तब आप मुझको कमेंट करके बता देना कि सर ये चीज़ बाहर आई है, ठीक है। तो मेरी तरफ से तो पूरी कोशिश है कि मैं आपको एक बेहतर कंटेंट दूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए पहला जो टॉपिक हम पढ़ रहे हैं, पहले टॉपिक नहीं है, मतलब ये हमारा जो फोर्थ वीडियो है वो है plate tectonic theory. तीन वीडियो ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ, ठीक है। तो चलिए देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि plate tectonic theory किसने दी थी। तो अगर हम बात करें कि plate tectonic theory दी किसने है, तो वो दी है डब्ल्यू जे मॉर्गन ने, ठीक है। किसने दी है? डब्ल्यू जे मॉर्गन के द्वारा ये थ्योरी दी गई थी। बात यह आती है, चलो plate tectonic theory की अगर ये बात करें, ठीक है, plate tectonic theory की बात करें तब तो आप डब्ल्यू जे मॉर्गन लगा दोगे। अगर ये पूछे आपसे कि ये जो टर्म है plate tectonic ये दिया किसने है, तो ये आपका दिया है टूजो विल्सन ने। ध्यान रखना ये जो टर्म है आपका वो टूजो विल्सन ने दिया है, ठीक है। चलिए आगे हम बात कर लेते हैं। ये तो बात हो गई कि दी किसने है और कब दी थी, 1962 में दी थी, ये चीज ध्यान रखना। ये क्वेश्चन तो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है और ये कई बार पूछा गया है आपके ugc net में, ठीक है। और ऐसी क्वेश्चन जो आपके, अ, जो वन डे एग्जाम होते हैं उसमें इसी टाइप के क्वेश्चन काफी ज्यादा पूछे जाते हैं, तो आपको ध्यान रखना है। W J Morgan related to the plate tectonic theory and plate tectonics term से टूजो विल्सन रिलेटेड है, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए plate tectonic theory है क्या। plate tectonic theory जो बेस्ड है वो अर्थ के एंडोजेनेटिक फोर्सेस पर बेस्ड है। अब एंडोजेनेटिक फोर्सेस क्या होते हैं, हालांकि इन फोर्सेस के बारे में हम डिटेल में एक अलग से वीडियो में डिस्कस करूंगा। जियोमॉर्फिक प्रोसेस, जो हमारे जियोमॉर्फिक प्रोसेस होते हैं उन्हीं में हम बात करते हैं कि जो फोर्स होते हैं अर्थ पर कितने टाइप के पाए जाते हैं। मेनली दो फोर्स होते हैं, एंडोजेनेटिक फोर्सेस और एक्सोजेनेटिक फोर्सेस। अब देखो एंडो का मतलब होता है कि अर्थ के अंदर से जो फोर्स लगते हैं उन्हें हम कहते हैं एंडोजेनेटिक फोर्सेस, और जो एक्सोजेनेटिक फोर्सेस होते हैं जो अर्थ के बाहर से लगते हैं, बाहर से जो फोर्स लगते हैं वो एक्सोजेनेटिक फोर्सेस होते हैं। जैसे मैं आपको बता दूं एंडोजेनेटिक फोर्सेस में कौन-कौन से फोर्स हो सकते हैं, जैसे आपके फोल्ड है, फॉल्ट है, आप जैसे अब आपको मैं एक बेसिक सी भाषा में समझा दे रहा हूँ। जैसे मान के चलिए कि अर्थ के अंदर क्या है, अर्थ के अंदर आपको पता है कि जो मैग्मा है, मॉल्टन मैग्मा है। मॉल्टन मैग्मा जैसे हमने अभी पिछला जो वीडियो बनाया था तो उसमें कन्वेक्शनल करंट थ्योरी पढ़ी थी। तो कन्वेक्शनल करंट थ्योरी में मैंने बताया था कि मॉल्टन मैग्मा की जो हीट होती है बहुत ज़्यादा होती है। जब हीट ज़्यादा होगी तो टेम्परेचर ज़्यादा होगा, टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो प्रेशर भी ज़्यादा होगा, और वही प्रेशर क्या करता है, फोर्स क्रिएट करता है, ठीक है। प्रेशर से तो फोर्स क्रिएट होता है। जब पृथ्वी के अंदर फोर्स क्रिएट होता है तभी पृथ्वी के अंदर जो है, अंदर से जो लावा बाहर निकलता है, जब बाहर मैग्मा जो बाहर निकलता है वो लावा बन जाता है। तो कहने का मतलब ये है कि अंदर से जो फोर्सेस लग रहे हैं, जैसे वॉल्केनो में जो आपका मैग्मा बाहर आ गया था तो वो एक क्या बना लेता है, वो आपका कहीं कहीं पे तो आपके पर्वत भी का भी निर्माण कर लेता है। तो पर्वत का जो निर्माण होता है वो किसके द्वारा हो गया, वो आपका एंडोजेनेटिक फोर्सेस के द्वारा हो गया, ठीक है। तो ये चीज हो गई कि अर्थ के अंदर से जो फोर्स लग रहा है उसको हम कहेंगे एंडोजेनेटिक फोर्सेस। और plate tectonic theory जो होती है वो एंडोजेनेटिक फोर्सेस पर बेस्ड होती है। एक्सोजेनेटिक फोर्सेस क्या होते हैं, जो बाहर से लग रहे हैं, जैसे आपके वेदरिंग हो गया, ठीक है, इरोजन हो गया, ठीक है। तो ये सारे क्या हैं आपके एक्सोजेनेटिक फोर्सेस हैं। जब अब जैसे माउंटेन जब बन गया तो माउंटेन के ऊपर बारिश हो रही है, माउंटेन के ऊपर मान के चलिए कोई ह्यूमन ह्यूमन एक्टिविटी हो रही है, हम लोग क्या कर रहे हैं, मान लीजिए माइंस बना रहे हैं। तो कहने का मतलब ये है कि हम जब बाहर से कोई फोर्स लगा रहे हैं, जैसे हम पहाड़ तोड़ रहे हैं कोई भी रास्ता बनाने के लिए, तो वो एक एक्सोजेनेटिक फोर्सेस हो गया, ठीक है। हवा से अपने आप कोई टूट रहा है, बारिश से पहाड़ टूट रहा है, तो ये क्या एक्सोजेनेटिक फोर्सेस हो गए। तो इन फोर्सेस के बारे में हम अलग से वीडियो बनाएंगे, क्योंकि ये फोर्सेस भी आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये कुछ बेसिक टर्म्स होते हैं geography को समझने के लिए, तो इन चीज़ों को आपको समझना होगा। फिलहाल आप समझ लीजिए कि एंडोजेनेटिक फोर्सेस का मतलब है जो अर्थ के अंदर से लग रहे हैं वो हमारे फोर्सेस क्या होते हैं, एंडोजेनेटिक फोर्सेस होते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हम बात कर लें, जो हमारी जो हाइपोथेसिस है, ये जो हमारी plate tectonic theory है वो दो हाइपोथेसिस पे बेस्ड है। कौन कौन सी हाइपोथेसिस है? तो पहली है आर्थर होम्स की कन्वेक्शन करंट थ्योरी और दूसरी है sea floor spreading theory by Harry Hess. तो देखो मैंने ये दोनों थ्योरी आपको पहले बता दी है, इस वीडियो को देखने से पहले इन दो थ्योरी को जरूर समझ लेना, क्योंकि फिर आपको समझ में नहीं आएगा कुछ भी, ठीक है। इसलिए कन्वेक्शनल करंट थ्योरी और सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी को समझ लेना, वीडियो जाके देख लीजिए, प्लेलिस्ट बनी हुई है geography के नाम से, ठीक है। चलिए अब देखिए ये थ्योरी मैं आपको पढ़ा चुका हूँ और ये थ्योरी कहती क्या है? ये थ्योरी ये कहती है कि अर्थ के अंदर, देखिए अर्थ के अंदर क्या है, मॉल्टन मैग्मा है। मॉल्टन मैग्मा है तो मॉल्टन मैग्मा को ही इन्होंने क्या कह दिया, एस्थेनोस्फीयर कह दिया है। और जो लिथोस्फेरिक पार्ट है हमारा क्रस्ट और अपर मेंटल का जो 100 किलोमीटर तक का पार्ट है उसको इन्होंने कहा है आपका लिथोस्फीयर। लिथोस्फीयर तैर किस पे रहा है, एस्थेनोस्फीयर के ऊपर तैर रहा है। जैसे यहाँ पर देखिए इस वाले डायग्राम में यह आपका एस्थेनोस्फीयर है और ये आपका लिथोस्फीयर है, ठीक है। ये आपका लिथोस्फीयर कहाँ तक होता है, ये 100 किलोमीटर थिक होता है आपका ओशनिक एरिया में और 200 किलोमीटर थिक होता है आपका कॉन्टिनेंटल एरियाज में। अब ये एस्थेनोस्फीयर के ऊपर तैर रहा है तो होता क्या है, मैंने कल आपको बताया भी था कन्वेक्शनल करंट थ्योरी में कि अर्थ के अंदर जो है कन्वेक्शनल करंट फॉर्म होती है किसमें, एस्थेनोस्फीयर में। और वो एस्थेनोस्फीयर में जब फॉर्म होती हैं तो वो क्या करती हैं, एक तरीके से ऊपर की तरफ मूव करती हैं, ठीक है। ऊपर की तरफ मूव करेंगी तो ऊपर की तरफ फोर्स भी लगाएंगी। जब ऊपर की तरफ फोर्स लगाएंगी तो होगा क्या, तो जो हमारे कॉन्टिनेंट होंगे वो एक दूसरे से दूर हटेंगे, ठीक है, एक दूसरे से दूर हटेंगे और कहीं ना कहीं जब दूर हटेंगे तो कहीं ना कहीं पास भी आएंगे। तो कहने का मतलब ये है कि इसी से हमारा क्या होता है, जो लिथोस्फीयर वाला पार्ट है वो उसमें मूवमेंट आ जाता है। ये हमने कल आपसे पूरा पूरा डिस्कस किया था। तो यहाँ पे देखिए इस डायग्राम में आप देखिए, इसमें आपका क्या है कि मैंने आपको बताया है कि ये आपका एस्थेनोस्फीयर है, एस्थेनोस्फीयर हो गया और इसी में ये आपकी कन्वेक्शन करंट फ्लो हो रही है और ये इस तरीके से साइकिल में फ्लो होती है, ठीक है। अब होगा क्या, ये ऊपर गई, ऊपर जा कर के ये क्या होगी, इससे इसमें फ्रिक्शन क्रिएट कर देगी। जो अपर क्रस्ट है, अपर क्रस्ट आपको दिख रही है ये वाली, इसमें फ्रिक्शन क्रिएट करेगी। जब इसमें फ्रिक्शन क्रिएट करेगी तो ये इस ये वाली जो प्लेट है ये इस तरफ मूव हो जाएगी और ये इस तरफ मूव हो जाएगी, है ना। तो ये प्लेट, इन प्लेटों में क्या हो जाएगा, मूवमेंट क्रिएट कर देगी, ठीक है। क्या कर देगी, मूवमेंट क्रिएट कर देगी। तो इस तरीके से क्या होता है, हमारे जो plate tectonic theory है वो बेस्ड है किस पे, कन्वेक्शनल करंट थ्योरी पे। और कन्वेक्शनल करंट थ्योरी के आ, कहती है कि जो कन्वेक्शनल करंट इसमें बहती है वही हमारी प्लेट को मूव करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अब देखिए हमने बात कर ली थी कि जो हमारे आ, हमने लिथोस्फीयर के बारे में बात कर ली थी, एस्थेनोस्फीयर के बात में बारे में बात कर ली थी और मीजोस्फीयर के बारे में बात कर ली थी। मीजोस्फीयर क्या होता है, जो हमारा मेंटल वाला पार्ट होता है उसको हम मीजोस्फीयर कहते हैं। लिथोस्फीयर, एस्थेनोस्फीयर मैं आपको बता ही चुका हूँ और अगर आपको डिटेल में समझना है तो मेरा एक वीडियो है इंटीरियर ऑफ द अर्थ के बारे में, उसमें जाकर के आप समझ सकते हैं कि लिथोस्फीयर क्या है और एस्थेनोस्फीयर क्या है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि plate tectonic theory कहती क्या है। तो plate tectonic theory जो है आपकी यही कहती है कि जो लिथोस्फीयर है वो एक डक्टाइल लेयर एस्थेनोस्फीयर के ऊपर तैर रहा है, और लिथोस्फीयर जो है उसके कई सा, लिथोस्फीयर जो कई सारे प्लेटों में डिवाइड है, और वो उन प्लेटों को हम क्या कहते हैं, tectonic प्लेट कहते हैं। और जो ये ऑब्जर्व किया गया है हमारी जो अर्थ है उस पर सेवन तो मेजर प्लेट्स हैं और आपकी इलेवन या ट्वेल्व के करीब, इलेवन जो है हमारी माइनर प्लेट्स हमारी अर्थ पर पाई जाती हैं। ठीक है, तो यही प्लेट्स जो होती हैं अलग-अलग फ्रेगमेंट्स में, अलग-अलग टुकड़ों में डिवाइड हैं, और इनका जो मूवमेंट हो रहा है वो due to the convection current हो रहा है। ये आपकी थ्योरी है, क्या, plate tectonic theory. और उसी चीज़ को हम यहाँ पर मैंने लिखा है, उसी चीज़ को आपको पढ़ना है और जो मैं आपको समझा रहा हूँ उसके नोट्स बना लेने हैं। तो देखिए, plate move horizontally over the asthenosphere, asthenosphere के ऊपर मूव कर रही है, सिंपल सी बात है। लिथोस्फीयर क्या है, the crust and top mantle को हम क्या कहते हैं, लिथोस्फीयर कहते हैं, जिसकी 5 टू 100 किलोमीटर ओशनिक पार्ट्स में गहराई होती है, थिकनेस होती है, और 200 किलोमीटर तक थिकनेस होती है किसमें, कॉन्टिनेंटल एरियाज में। ये मैं आपको बता चुका हूँ। ओशनिक प्लेट किससे बनी होती है? ओशनिक प्लेट बनी होती है मेनली सीमेटिक क्रस्ट से, सीमेटिक मतलब सिलिका और मैग्नीशियम से। और जो आपकी कॉन्टिनेंटल प्लेट्स जो होती है वो सियालिक मटेरियल से बनी होती है, मतलब सिलिका और एल्युमिनियम वाले मटेरियल से। लिथोस्फेरिक प्लेट्स जो होती है वेरी करती हैं minor plates to major plates, इसके बारे में बेसिक मैं आपको बता चुका हूँ, ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। मूवमेंट ड्यू टू द किसके कारण, कन्वेक्शन करंट के कारण, ये सब बता चुका हूँ आपको। ठीक है, अब देखो इस जो प्लेटों की मार्जिन्स होती हैं, अब मार्जिन क्या है प्लेट की, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा अभी इसी वीडियो में। The margin of the plates are the sites of the considerable geological activity. जो इसके मार्जिन्स वाली जो मार्जिन्स होती है प्लेट्स की, वहीं पर आपकी कई सारे जियोलॉजिकल एक्टिविटी होती है, जैसे सी फ्लोर स्प्रेडिंग वहीं होता है, मिड ओशनिक रिज वहीं बनती है, आपकी वोल्केनिक इरप्शंस होते हैं, क्रस्टल डिफॉर्मेशन होता है, माउंटेन्स भी बनते हैं, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट भी होता है। तो ये सारी चीज़ें कहाँ होती हैं, ये प्लेटों के मार्जिन्स पे होते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे समझते हैं कि लिथोस्फेरिक प्लेट्स या plate tectonic प्लेट्स हैं क्या। तो लिथोस्फेरिक प्लेट जो है एक क्रस्ट और रिजिड जो अपर मेंटल जो है वो रिजिड है, यानी जो मेंटल के हमने दो पार्ट किए थे, अपर मेंटल और लोअर मेंटल, अपर मेंटल वाला पार्ट जो होता है वो रिजिड होता है। तो अभी हमने बात की थी कि जो 100 किलोमीटर तक का जो ओशनिक क्रस्ट पे जो 100 किलोमीटर तक का एरिया होता है उसे हम क्या कहते हैं, लिथोस्फीयर कहते हैं, और यही सेम थिकनेस जो होती है वो आपकी कॉन्टिनेंटल एरिया में होती है। तो लिथोस्फेरिक प्लेट्स का मतलब ये हुआ crust plus rigid upper mantle वाला भाग को हम लिथोस्फेरिक प्लेट कह दिया, और ये कई सारे प्लेटों में डिवाइड हैं। तो ला पिचॉन divided the Earth into seven major plate and nine minor plates. हालांकि इलेवन है माइनर प्लेट्स, लेकिन अगर स्पेसिफिकली किसी का, अ, नाम देकर के पूछ ले, जैसे ला पिकॉन है, इन्होंने सेवन मेजर प्लेट्स और नाइन माइनर प्लेट्स बताई हैं। कौन कौन सी मेजर प्लेट्स हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो Antarctica and the surrounding ocean plate, जो अंटार्कटिका प्लेट है अभी हम बात करेंगे इसकी लोकेशन कहाँ पे है, ठीक है। फिर है नॉर्थ अमेरिकन प्लेट, फिर है साउथ अमेरिकन प्लेट, फिर है पैसिफिक प्लेट, ठीक, आपकी India Australia plate, India Australia New Zealand plate, Africa with eastern Atlantic floor plate और यूरेशियन प्लेट। तो बेसिकली आप इसको नाम से ऐसे याद कर लो, Antarctica plate, North American plate, South American plate, Pacific plate, Indian plate और Indo Australian plate, African plate और यूरेशिया प्लेट, ठीक है। अब देखो ये भी कुछ जो पॉइंट यहाँ पर दे रखे हैं ये भी इंपॉर्टेंट है। जो हमारी अंटार्कटिका प्लेट है ये क्या है, एक ये surrounded by the divergent plate. अभी हम बताएंगे डाइवर्जेंट प्लेट क्या होती है, कन्वर्जिंग प्लेट क्या होती है, सब बताएंगे आपको, ठीक है। नॉर्थ अमेरिकन प्लेट जो है वो वेस्टवर्ड मूव कर रही है, velocity of four to five centimetre per year, ठीक है। यह हमारी आधी कॉन्टिनेंटल है, आधी ओशियनिक है। साउथ अमेरिकन प्लेट जो है ये भी वेस्टवर्ड मूव कर रही है, ये भी आधी कॉन्टिनेंटल है, आधी ओशियनिक है, three to four centimetre per year. Pacific plate जो है ये पूरी ओशियनिक प्लेट है, shifting north west two to three centimetre per year. और आपकी अफ्रीकन जो प्लेट है विद अटलांटिक फ्लोर प्लेट, ये आपकी जो अफ्रीकन प्लेट है इसमें थोड़ा सा अटलांटिक ओशन का भाग आ जाता है, ठीक है। ये आपकी कह सकते हो एक ओशन, ओशन और, अ, जो कॉन्टिनेंटल प्लेट दोनों का मिक्सचर है, ठीक। Eurasian and the adjacent ocean plate, ठीक है। इसकी जो वेलोसिटी है ये टू टू थ्री सेंटीमीटर है पर ईयर और मूव कहाँ कर रही है, ईस्टवर्ड मूव कर रही है। अब देखो इसको समझने से पहले आप एक चीज़ समझ लो कि देखो कन्वर्जेंट प्लेट क्या होती है, डाइवर्जेंट प्लेट क्या होती है और आपकी ट्रांसफॉर्म प्लेट क्या होती है। मान लीजिए दो प्लेट हैं, ये दो प्लेट हैं, अगर ये एक दूसरे की डायरेक्शन में मूव कर रही हैं, मतलब एक दूसरे की तरफ आ रही है, इस तरीके से आ रही हैं, तो ये वाली जो, ये जो हो जाएगा इसको हम कहेंगे आपका diverging plate, sorry converging plate. क्या कहेंगे, कन्वर्जिंग प्लेट, ठीक है। या इसको हम कह सकते हैं जो अभिसारी प्लेट, ठीक है, अभिसारी प्लेट, या इसको हम कह सकते हैं कन्वर्जिंग प्लेट, या इसको हम कह सकते हैं विनाशात्मक प्लेट, ठीक है। तीन नाम हो गए हिंदी, एक नाम हिंदी में हो गए, दो नाम इंग्लिश में बता दिए, कन्वर्जिंग प्लेट, और आपको हिंदी में दो नाम देखिए, अभिसारी प्लेट या विनाश, विनाशकारी प्लेट भी इनको हम कह देते हैं, ठीक है। और इसको हम कह देते हैं कन्वर्जिंग। और अगर प्लेट हमारी अपोजिट डायरेक्शन में इस तरह, इस डायरेक्शन में मूव कर रही है, ठीक है, तो इनको हम कह देते हैं डाइवर्जिंग प्लेट, डाइवर्जिंग प्लेट कह देते हैं, ठीक है। और हमारी प्लेट अगर एक ऊपर जा रही है एक नीचे आ रही है तो इसको हम कह देते हैं ट्रांसफॉर्म प्लेट, ठीक है। तो इसको हम कहेंगे कन्वर्ज, यहाँ पे जो बाउंड्री बनेगी वो हम कहेंगे कन्वर्जिंग प्लेट बाउंड्री, यहाँ जो बीच में बाउंड्री बनेगी उसको हम कहेंगे डाइवर्जिंग प्लेट बाउंड्री, और यहाँ जो बीच में बाउंड्री बनेगी उसको हम कहेंगे ट्रांसफॉर्म प्लेट बाउंड्री, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई। अब देखिए हम आगे बढ़ जाते हैं। तो हमारे यहाँ पे जो प्लेट है मेनली जो मेजर प्लेट्स हैं, तो आपको ये दिख रहा होगा इसमें डायग्राम में, ये आपकी नॉर्थ अमेरिकन प्लेट एक ही हो गई, मैंने आपको साथ बताई थी, एक ही हो गई। और यहाँ पर आप देख सकते हो यूरेशियन प्लेट नंबर दो, और यहाँ पे अफ्रीकन प्लेट नंबर तीन, साउथ अमेरिकन प्लेट नंबर चार, पैसिफिक प्लेट नंबर पाँच, ऑस्ट्रेलियन प्लेट नंबर छः और अंटार्कटिक प्लेट नंबर सात। ऑस्ट्रेलियन प्लेट में हमारी जो इंडियन प्लेट है इसको हम इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट भी कहते हैं। इंडिया जो हमारा आता है वो ऑस्ट्रेलियन प्लेट में ही आ जाता है, ठीक है। तो हमारी सेवन मेजर प्लेट्स हैं, इनको आपको ध्यान रखना है। ये तो सिंपल एक कॉन्टिनेंट के नाम पे है, North American, South American, African, Eurasian और इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट, अंटार्कटिका और पैसिफिक प्लेट, ठीक है। एक जो पूरी तरीके से आपकी पैसिफिक ओशियन के नाम पे है पैसिफिक प्लेट, ध्यान रखना। सात मेजर प्लेट्स हो गई, ठीक है। आगे हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखो इस डायग्राम में आपको सारी चीज़ें क्लियर होंगी। ये हमारी हो गई नॉर्थ अमेरिकन प्लेट, ये North American plate number one, number two हो गई South American plate, number three Eurasian plate, number four African plate, number five Indo Australian plate, number six Antarctic plate और नंबर सेवन पैसिफिक प्लेट। ये हमने बात कर ली है मेजर प्लेट्स के बारे में। अभी हम माइनर प्लेट्स के बारे में बात करेंगे क्योंकि क्वेश्चंस आपके माइनर प्लेट्स से बहुत बार बने हैं, ठीक है। तो इसको हम रब कर देते हैं। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर देखिए कुछ यहाँ पर माइनर प्लेट्स दी गई हैं, जैसे आपकी अरेबियन प्लेट है, बिस्मार्क प्लेट है, कैरेबियन प्लेट है, कैरोलिना प्लेट है, कोकोस है, जुआन डी फूका प्लेट है, नाजका प्लेट है, फिलिपिन प्लेट है, पर्शियन प्लेट है, आपकी एनाटोलियन प्लेट है, चाइना प्लेट है, फिजी प्लेट है। इनकी जो लोकेशन है उन, उन लोकेशन को हम देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पहले हम बात करेंगे कोकोस प्लेट के बारे में। कोकोस प्लेट जो है वो किस किस के बीच में है, वो आपकी है between Central America and Pacific plate. पूछ लेता है, ये इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। कोकोस प्लेट जो आपकी है वो दो प्लेटों के बीच में है, सेंट्रल अमेरिकन प्लेट और पैसिफिक प्लेट के बारे में। आइए इसकी लोकेशन देखते हैं कहाँ है। तो लोकेशन के बारे में बात करें तो देखिए यहाँ पे ये आपकी कोकोस प्लेट है, यहाँ पर आपको ये दिख रहा होगा, ये जो है ये वाली, ये आपकी कोकोस प्लेट हो जाएगी, ठीक है, दिख रहा है।
ये, ये कोकोस प्लेट है। और ये कोको प्लेट किस किस के बीच में है, मैंने क्या, क्या बताया था, ये आपकी सेंट्रल अमेरिका, तो ये वाला सेंट्रल अमेरिका वाला एरिया है ये, ठीक है। और ये पैसिफिक प्लेट इधर से आ रही है, तो पैसिफिक प्लेट और सेंट्रल अमेरिका प्लेट के बीच में क्या है, आपकी कोकोस प्लेट है, ध्यान रखना। ये आपकी पैसिफिक प्लेट है यहाँ पे, ठीक है, दिख रहा है देखो, ये पैसिफिक प्लेट हो गई, ये आपकी सेंट्रल अमेरिकन प्लेट हो गई, और बीच में क्या हो गई, कोकोस प्लेट हो गई। ये चीज़ ध्यान रखना है। पूछ लेता है कि कोकोस प्लेट किस किस प्लेट के बीच में है, तो वो आपकी सेंट्रल अमेरिकन प्लेट और पैसिफिक प्लेट के बीच में है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। नाजका प्लेट के बारे में बात करें तो it is between South America and Pacific plate. अब देखो नाजका प्लेट, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नाजका प्लेट ये देखो यहाँ पे आपको दिख रही होगी, ये है नाजका प्लेट, किस किस में, साउथ अमेरिकन प्लेट के बीच में है और पैसिफिक प्लेट के बीच में, दिख रहा है आपको, ये नाजका प्लेट हो गई, ठीक है। आगे हम बढ़े, फिर है Arabian plate, mostly the Saudi Arabian, mostly the Saudi Arabian landmass. तो सऊदी अरेबियन में होगी जो अरेबियन प्लेट होगी, जो सऊदी अरबी वाला एरिया है ना, वो जो हमारा एरिया है वो अरेबियन प्लेट है। फिलीपीन प्लेट जो है between the Asiatic and the Pacific plate, जो फिलीपींस वाला एरिया है, आप फिलीपींस को मैप में देखो तो वो वाला एरिया जो है वो एशियाटिक और पैसिफिक प्लेट के बीच में पड़ता है, ठीक है। फिर है Caroline plate between the Philippine and the Indian plate, ठीक है, नॉर्थ ऑफ न्यू गिनिया के ऊपर है ये। फिजी प्लेट कहाँ पर है, देखो इन्हीं से क्वेश्चंस बनते हैं, इनकी लोकेशन आप ध्यान रखना। जैसे फिलीपींस है, फिलीपींस आपको पता है कि पैसिफिक, अ, जो ओशियन के आसपास पड़ता है, ठीक है, और एशिया का पार्ट है, तो between Asiatic plate and Pacific plate. Caroline कहाँ पड़ता है, ये भी आपका नॉर्थ ऑफ न्यू गिनिया के ऊपर जो पड़ता है कैरोलिन, कैरोलिन वाला एरिया। तो यहाँ पर क्या आपका होगा, एक फिलीपीन प्लेट होगी और यहाँ पर इंडियन प्लेट होगी, ठीक है। फिजी प्लेट क्या है, नॉर्थ ईस्ट ऑफ ऑस्ट्रेलिया में पड़ता है फिजी प्लेट। फिर एक है आपकी टर्किश प्लेट, ठीक है, तुर्की वाला जो एरिया है, अभी आपको पता है कि भूकंप आया था। एजियन प्लेट जो है मेडिटेरेनियन रीजन में पड़ता है, एजियन सी आपने पढ़ा होगा, तो उसी के आसपास वाला एरिया। कैरिबियन प्लेट जो आपका, अ, कैरिबियन आइलैंड कहाँ पड़ते हैं, जो सेंट्रल अमेरिका के आसपास पड़ते हैं। Juan de Fuca plate between the Pacific and North America plate, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ध्यान रखना। जुआन डी फूका प्लेट जो है between the Pacific and North American plate के बीच में है, ये एक तरीके से ट्रांसफॉर्म प्लेट बाउंड्री बनाती है, तो ये इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, ठीक है। फिर है हमारी ईरानियन प्लेट, ठीक, ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये आपकी हो गई अरेबियन प्लेट, ठीक है। और मैं आपको बता दूं ये तो आपकी कैरिबियन प्लेट हो ही गई, यहाँ पे आपकी फिलिपिनो प्लेट हो गई, ठीक। और हम डायग्राम में देखेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो ये है आपका तो यहाँ पे आप देखोगे कि देखो ये तो आपकी हो गई फिजी प्लेट, मैंने आपको बताया था ना फिजी प्लेट, ठीक। ये आपकी होगी फिलीपीन प्लेट। फिलीपीन प्लेट किस किस के बीच में है? Pacific plate and Asiatic plate के बीच में है, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो बिस्मार्क प्लेट हो गई है आपकी, बिस्मार्क प्लेट, ठीक है। पैसिफिक प्लेट तो आपको पता ही है, ठीक है। कोकोस प्लेट मैंने बता ही दिया, सेंट्रल अमेरिका पैसिफिक के बीच में है। नाजका प्लेट जो है साउथ अमेरिका और पैसिफिक प्लेट के बीच में है। और यहाँ पर आपकी होती है जुआन डी फूका, ये वाली जो प्लेट है यहाँ पर जुआन डी फूका प्लेट है, यहाँ पे अभी आपको दिखाया नहीं गया है, मैं आपको आगे अगर मैप होगा तो मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखेंगे, यहाँ पे देखो ये है अनातोलियन प्लेट। ये आपका एरिया कौन सा दिख रहा है? ये आपका तुर्की वाला एरिया है, अनातोलियन प्लेट। ये आपकी अरेबियन शील्ड है, ये न्यूबियन शील्ड है। अरेबियन शील्ड और न्यूबियन शील्ड यहाँ पे आपको दिख रही है, देखो है ये। और ये, ये कौन सा सी है? ये आपका लाल सागर है, रेड सी है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है सी फ्लोर, अ, स्प्रेडिंग का कंसेप्ट लगा है। तो यहाँ पे अरेबियन जो प्लेट है वो इस तरफ मूव की है, न्यूबियन प्लेट इस तरफ मूव की है, तो बीच में जो है यहाँ पर पानी भर गया, जैसे हमने नाम दे दिया क्या, रेड सी का नाम दे दिया है, ठीक है। आगे हम बात कर लेंगे तो most of the plate include both continental and oceanic, ठीक है। जो मैक्सिमम प्लेट्स हैं वो आपकी ओशनिक भी हैं और कॉन्टिनेंटल भी हैं, ठीक है। तो three types of motion are possible between the plates, तीन टाइप के मोशन पॉसिबल हैं प्लेट्स के बीच में। डाइवर्जेंट, ठीक है, जिसे हम कहते हैं कंस्ट्रक्टिव प्लेट या रचनात्मक प्लेट किनारा, क्लोजिंग टुगेदर जो है कन्वर्जेंट या डिस्ट्रक्टिव प्लेट कहते हैं, इसको हम विनाशात्मक प्लेट किनारा भी कहते हैं, ट्रांसफॉर्म या कंजर्वेटिव। तो मैंने बताया था ये अगर दोनों इस तरफ आ रही हैं तो ये आपकी हो जाएगी कन्वर्जेंट, और दोनों एक प्लेट इस तरफ जा रही है, एक प्लेट इस तरफ जा रही है, तो ये हो जाएगी आपकी डाइवर्जेंट। और अगर प्लेट इस तरीके, एक इस तरफ है एक इस तरफ, इस तरीके से मूव कर रही है, तो ये आपकी हो जाएंगी ट्रांसफॉर्म या कंस्ट्रक्टिव प्लेट बाउंड्री, ठीक है, ये ध्यान रखना। अब यहाँ पर देखो क्या क्या होता है। देखो अगर टाइप ऑफ मार्जिन, मतलब मार्जिन क्या है, देखो यहाँ से समझेंगे हम। ये, ये एक प्लेट है, एक प्लेट ये है, ये बीच में जो दिख रहा है ये आपका मार्जिन है, ये आपका मार्जिन है, ठीक है। अब देखो प्लेट के जो किनारे होते हैं टकराते हैं ना आपस में, उन्हीं को मार्जिन कह देते हैं। टाइप ऑफ मार्जिन क्या है, डाइवर्जेंट, ये क्या है कन्वर्जेंट, और ये है ट्रांसफॉर्म। तो देखो डाइवर्जेंट में क्या होता है, डाइवर्जेंट में प्लेट एक इधर जा रही है एक इधर जा रही है, तो क्या होगी, फैलेगी, फैलेगी मतलब स्प्रेडिंग होगी, ठीक है, स्प्रेडिंग होगी मतलब मैग्मा बाहर आएगा, मैग्मा बाहर आएगा तो जो मिड ओशनिक रिजेस वाला कंसेप्ट जो मैंने आपको बताया था सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी में, वो यहाँ पे बनेगा।
ठीक है। तो इफेक्ट क्या, कंस्ट्रक्टिव, यहाँ पे किसी चीज़ का निर्माण होगा, क्योंकि चीज़ फैल रही है तो मैग्मा बाहर आ रहा है तो कोई चीज़ बन रही है, तो उसको हम कह देते हैं कंस्ट्रक्टिव, ठीक है। और टोपोग्राफी क्या होगी यहाँ पे, मतलब क्या बनेगा, रिज या रिफ्ट बनेगी। वोल्केनिक एक्टिविटी होगी, हाँ होगी, क्योंकि मैग्मा बाहर आ रहा है तो ऑब्वियस सी बात है कि वोल्केनिक एक्टिविटी तो होनी चाहिए। अब देखो अगर प्लेट कन्वर्जेंट है, मतलब एक दूसरे के पास में आ रही हैं, यानी एक प्लेट इस तरफ मूव कर रही है, एक प्लेट इस तरफ मूव कर रही है, ये हमारी मार्जिन हो गई, प्लेट मार्जिन हो गई। अब यहाँ पे क्या होगा, अब देखो यहाँ पे होता क्या है, प्लेट जो होती है जब आपस में टकराती हैं, टकराने के बाद में क्या होती है, जो हल्की वाली प्लेट होगी वो नीचे चली जाएगी और जो भारी वाली प्लेट होगी वो ऊपर आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे इसको हम कहते हैं सबडक्शन, ठीक है, सबडक्शन। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, सबडक्शन मतलब एक प्लेट नीचे जा रही है और एक प्लेट उसके ऊपर आ रही है, तो सबडक्शन। ये तो यहाँ पे क्या हो रहा है, सबडक्शन हो रहा है। अभी डाइवर्जेंट में एक प्लेट इधर जा रही थी, एक प्लेट इधर जा रही थी, तो मतलब स्प्रेडिंग, फैल रही थी। अब क्या है, अब दो प्लेट एक ही तरफ आ रही है, तो ये क्या हो रहा है, सबडक्शन हो रहा है, ठीक है, प्लेट का सबडक्शन हो रहा है, मतलब एक प्लेट जो है नीचे जा रही है, तो एक प्लेट सबडक्ट कर रही है दूसरी प्लेट के नीचे, तो इसको हम कहेंगे सबडक्शन, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता है, डिस्ट्रक्शन होता है। डिस्ट्रक्शन मतलब यहाँ पे किसी चीज़ का विनाश होता है, मतलब विनाशात्मक प्लेट होती है, मतलब एक चीज़ का क्या हो रहा है, विनाश हो रहा है, नीचे की तरफ जा रही है, टूट रही है, ठीक है। और यहाँ बनता क्या है, ट्रेंच बनता है, ये इंपॉर्टेंट है। देखो जो डाइवर्जेंट प्लेट होती है वहाँ पे क्या बनता है, वहाँ पे रिज बनती है, और जो कन्वर्जेंट प्लेट होती है वहाँ पे ट्रे ट्रेंच बनती है। मतलब यहाँ पे जो, जो एरिया है ये वाला, यहाँ पे क्या बनेगी, ट्रेंच बन जाएगी, बहुत गहरी खाई बन जाएगी पानी के अंदर, उसको हम ट्रेंच कहते हैं। वोल्केनिक एक्टिविटी होगी, हाँ होगी वोल्केनिक एक्टिविटी, ठीक है। तो डाइवर्जेंट और कन्वर्जेंट दोनों में वोल्केनिक एक्टिविटी होती है। लेकिन जो ट्रांसफॉर्म प्लेट होती है, ट्रांसफॉर्म प्लेट तो इस तरीके से, एक प्लेट ही एक प्लेट ही है, तो इस तरीके से जा रही है, इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से जा रही है प्लेटें, तो आपस में रगड़ खा के जा रही है, लेकिन टकरा थोड़ी ना रही है। तो इसमें क्या होगा, एक कंजर्वेटिव है, मतलब जैसी रहे प्लेट वैसी रहेंगी, ठीक है। लिथोस्फीयर ना तो मतलब टूटेगा और ना ही बनेगा, मतलब कोई भी चीज़ ना बनेगी ना टूटेगी, ठीक है, सिंपल सी बात है। और यहाँ पे जो है नो मेजर इफेक्ट, मतलब टोपोग्राफी मतलब कुछ चीज़ बनेगी नहीं, और वोल्केनिक एक्टिविटी भी ना के बराबर होती है, बहुत कम होती है, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना चाहिए। अब देखो डाइवर्जेंट बाउंड्री के बारे में बात करेंगे, थोड़ा बड़ा टॉपिक है, आराम समझते हैं इस चीज़ को। डाइवर्जेंट बाउंड्री जो होती है, मैंने आपको बता दिया कि एक प्लेट अगर इस तरफ जा रही है, एक प्लेट इस तरफ जा रही है, तो उसे हम डाइवर्जेंट प्लेट बाउंड्री कहेंगे, ठीक है। क्या बनेगा, क्या बनेगा, बनेगा आपका मिड ओशनिक रिजेस।
रिफ्ट वैलीज और fissure volcanoes. Mid oceanic ridges मतलब नीचे से मैग्मा आएगा, बाहर निकलेगा, बाहर निकल के इस तरीके से फैल जाएगा और फैल करके ठंडा हो जाएगा, तो मिड ओशनिक रिजेस बन जाएगी, मतलब एक तरीके से मध्य अटलांटिक कटक बन जाएगा, जो कि आपका इंडियन ओशन में भी है, अटलांटिक ओशन में भी है, पैसिफिक ओशन में भी है। तो मैंने कल आपको बताया था सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी में, पढ़ो उसको जा करके देखो वीडियो, ठीक है। अगला है क्या बनेगा यहाँ पर, रिफ्ट वैलीज बनेंगी, रिफ्ट वैली, ठीक है। फिर क्या बनेंगे, फिशर वॉल्केनोज, क्योंकि जब मैग्मा बाहर निकलेगा तो वेल, तो देखो फिशर वॉल्केनो कहाँ बनेंगे मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे मान लीजिए कि मैग्मा एक तो यहाँ, अगर मान लो यहाँ से निकल रहा है तो यहाँ से आपका मिड ओशन रिज बन गई। कभी कभी मैग्मा इधर से निकल आता है, कभी कभी इधर से निकल आता है। तो जब इधर से निकलेगा तो कहने, कहने का मतलब यह है यहाँ से एक तरीके से रिसाव हो रहा है किसका, मैग्मा का। तो यहाँ पे एक वॉल्केनो इसके आसपास भी बन जाते हैं डाइवर्जिंग प्लेट बाउंड्री में, क्योंकि भाई पहले से ही ओपन स्पेस यहाँ से ये इधर उधर जा रही हैं, जब इधर उधर जा रही हैं तो बीच में गैप मिल गया मैग्मा के निकलने का, तो बीच में गैप मिल जाएगा, ठीक है। जैसे ये प्लेट एक इस तरफ गई और एक इस तरफ गई, बीच में से जब गैप मिल गया तो जैसे मैग्मा तो बाहर आएगा ही है ना, तो इस तरीके से ये भी हो जाता है। और देखो कभी कभी रिफ्ट वैली बन जाती है, मतलब कभी कभी क्या होता है, जैसे मान के चलिए कि एक प्लेट, एक प्लेट जो है इस तरफ गई, एक प्लेट इस तरफ गई, बीच में क्या हुआ, मैग्मा बाहर नहीं आ पाया, ठीक है, इतना ज़्यादा फैलाव नहीं हुआ आ, कि बीच में से मैग्मा बाहर नहीं आ पाया। तो यहाँ पर होता क्या है कि यहाँ पर बीच में पानी भर जाता है, जब पानी भर जाता है तो यहाँ पर क्या बन जाता है, रिफ्ट वैलीज बन जाती हैं। जैसे आप देखते होगे जो रेड सी है, रेड सी है जो आपका, जो अरेबियन प्लेट और न्यूबियन प्लेट, अफ्रीकन प्लेट है जो, तो अरेबियन प्लेट और अफ्रीकन प्लेट के बीच में जो प्लेट इधर उधर जब गई थी, मतलब डाइवर्जेंस हुआ, तो बीच में क्या जगह खाली हो गई, तो बीच में आके क्या भर गया, पानी भर गया, तो उसे हम कहते हैं रिफ्ट ओशनिक, जो है रिफ्ट वैलीज कह देते हैं, जो कि हमारा रेड सी इस तरीके से बना है, ठीक है। फिशर वोल्केनोज तो मैंने आपको बता ही दिया। आगे हम बात करें तो ये देख सकते हो आप डाइवर्जिंग प्लेट बाउंड्रीज हैं, और ये एक प्लेट इस तरफ जा रही है, एक प्लेट इस तरफ जा रही है, मैग्मा ऊपर आएगा तो इस तरीके से फैलेगा, कहीं कहीं पे क्या होंगे बीच बीच में से वॉल्केनोज निकल आएंगे, तो उसे हम कहेंगे फिशर वॉल्केनोज, ठीक है। कॉन्टिनेंटल रिफ्ट वैलीज, देखो एक जो है ग्रेट रिफ्ट वैली जो है आपकी सबसे अच्छा एग्जाम्पल जो है वो कौन सा है, वो आपका है अफ्रीकन वैली, ठीक है। Great East African Valley that extend from Ethiopia to southward through Mozambique. तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इथोपियन से लेकर के मोजाम्बिक तक का जो एरिया है, ये वाला जो यहाँ पे जो देख रहे हो, यहाँ पे आपको गैप मिलेगा, ठीक है, ये गैप मिलेगा। ये गैप किस लिए मिल रहा है, ये वाला गैप है, यहाँ पर आपको गैप दिख रहा है, देखो मैप पे तो बहुत छोटा दिख रहा है लेकिन वास्तव में यहाँ पर बहुत बड़ा गैप है, ठीक है। तो ये किससे बना है, ये आपका यहाँ अफ्रीकन प्लेट इस तरफ गई है और सोमालियन प्लेट या हम कह सकते हैं इंडियन ओशन प्लेट इस तरफ मूव कर रही है और अफ्रीकन प्लेट इस तरफ मूव कर रही है। तो ये हो गई डाइवर्जेंट प्लेट। और डाइवर्जेंट प्लेट जब एक प्लेट इस तरफ मूव करी और एक प्लेट इस तरफ गई तो बीच में जो गैप हो गया उसी से हमारा बन गया ग्रेट ईस्ट अफ्रीकन वैली, ठीक है। तो इसी से हमारी ग्रेट ईस्ट अफ्रीकन वैली बनी है जो कि डाइवर्जेंट प्लेट बाउंड्री का एक परिणाम है, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये है आपकी अरेबियन प्लेट, ये है आपकी अफ्रीकन प्लेट। एक प्लेट इस तरफ मूव की, एक प्लेट इस तरफ मूव की और बीच में आपका क्या बन गया, बीच में आपका बन गया भाई रेड सी, बीच में आपका रेड सी बन गया। देखो बन गया नहीं बन गया। तो ये हमारा डाइवर्जेंट प्लेट बाउंड्री का परिणाम होते हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं। अगला है कन्वर्जेंट बाउंड्री। कन्वर्जेंट बाउंड्री मैं आपको बता ही चुका हूँ, जब दो प्लेट हैं, दो प्लेट हैं और दोनों की मोशन एक दूसरे की तरफ आ रही हैं तो वहाँ पे हमारे कन्वर्जिंग प्लेट होती हैं और ये प्लेट में क्या होता है, यहाँ पर कॉलिजन होता है, तो प्लेट कोलाइड करती हैं, ठीक है। इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं, डिस्ट्रक्शन। कि भाई जब कोई चीज़ टकराएगी आपस में डिस्ट्रक्शन होगा, विनाश होगा, ठीक है। तो इसीलिए हम इसको कहते हैं डिस्ट्रक्टिव बाउंड्रीज, ठीक है। इसमें होता क्या है, ये इससे क्या होता है, it is responsible for the most of the massive and spectacular earthly landform such as mountain ranges यहाँ बनती हैं, वोल्केनोज, ओशनिक ट्रेंचेस यहाँ पे बनती हैं, यहाँ पे वोल्केनोज भी बनते हैं, यहाँ से अर्थक्वेक भी ज़्यादा आते हैं, ठीक है। और यहाँ पे माउंटेन रेंजेस भी बनती हैं। जैसे आपने देखा होगा, अगर हम बात करें कन्वर्जिंग प्लेट बाउंड्री की, तो हमारा जो इंडियन प्लेट है जब यूरेशियन प्लेट से आपस में जब टकराया जा करके तो हुआ क्या, हिमालय का निर्माण हो गया। तो ये एक कन्वर्जिंग प्लेट बाउंड्री का उदाहरण है, यूरेशियन प्लेट और इंडियन प्लेट, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अब हम आगे देखेंगे तो थ्री टाइप्स से कन्वर्जेंट हो सकता है। कन्वर्जेंट जो हो सकता तीन टाइप से हो सकता है। अगर ओशियन, ओशियन कॉन्टिनेंटल प्लेट टकराए, क्या हो गया ये, हाँ, अगर हमारी ओशियन और कॉन्टिनेंटल प्लेट टकराए आपस में, ठीक है, ओशियन और continental convergence, oceanic oceanic convergence, continental continental convergence. मतलब ये है कि दो टू टाइप की प्लेट है। ओशियन के ऊपर वाली प्लेट को हम ओशियनिक प्लेट कह देते हैं, मतलब ओशियन के नीचे जो प्लेट है, क्योंकि ओशियन ऐसा तो है नहीं कि पूरा पृथ्वी के अंदर तक पानी भरा हुआ है। ओशियन की, ओशियन का जो पानी है वो भी एक तरीके से ज़मीन के ऊपर है ना, ज़मीन के ऊपर ही तो है। तो उस जो ओशियन वाला जो भाग होता है उसको हम कहते हैं ओशियनिक प्लेट, और जो हमारे कॉन्टिनेंटल वाला भाग होता है उसको हम कहते हैं कॉन्टिनेंटल प्लेट। तो होता क्या है, एक ओशियनिक प्लेट है और एक कॉन्टिनेंटल प्लेट है, तो ये जब आपस में टकराएंगी तो उसे हम कहेंगे ओशियनिक कॉन्टिनेंटल कन्वर्जेंस। और दोनों ओशियनिक प्लेट हैं तो उसको हम कहेंगे ओशियन ओशियन कन्वर्जेंस। और एक दोनों ही कॉन्टिनेंटल प्लेट है तो हम कहेंगे कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल कन्वर्जेंस। ठीक है, ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। अब देखो ओशियनिक कॉन्टिनेंटल कन्वर्जेंस में क्या होता है। ओशनिक कॉन्टिनेंटल कन्वर्जेंस जो होता है इसमें क्या होता है, जो ओशनिक प्लेट, हमेशा ध्यान रखना, ओशनिक प्लेट जो होगी उसकी डेंसिटी ज़्यादा होगी, वो मतलब हमेशा कैसी रहेगी, वो हमेशा भारी रहेगी और कॉन्टिनेंटल प्लेट हल्की रहेगी। ये चीज़ ध्यान रखना है। ठीक है, क्यों? अब आप कहोगे सर कॉन्टिनेंट तो बहुत ज़्यादा भारी होना चाहिए, ठीक, क्योंकि वो आपका बहुत ज़्यादा, उनकी थिकनेस भी ज़्यादा होती है, लेकिन ऐसा नहीं है। ओशनिक प्लेट जो होती है वो बेसाल्ट की बनी होती है और ये आपकी ग्रेनाइट की बनी होती है। कौन सी? कॉन्टिनेंटल। तो बेसाल्ट जो होता है उसमें आयरन का कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है और आयरन का कंटेंट ज़्यादा होने की वजह से उसकी डेंसिटी भी हाई हो जाती है। तो इस तरीके से जो हमारी ओशनिक प्लेट होती है वो हमारी भारी होती है कॉन्टिनेंटल प्लेट से। अब आप बताओ, दो प्लेट आपस में टकराएंगी तो एक ओशनिक है एक कॉन्टिनेंटल है, तो कौन सी वाली प्लेट ऊपर जाएगी, कौन सी प्लेट नीचे जाएगी? जो भारी होगी वो नीचे जाएगी और जो हल्की होगी वो ऊपर आएगी। मतलब ओशनिक प्लेट जो है हमेशा नीचे जाएगी और जो कॉन्टिनेंटल प्लेट है वो हमेशा ऊपर आएगी। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो ये हो गया आपका ओशनिक कॉन्टिनेंटल कन्वर्जेंस। तो इसमें क्या होगा, इसमें जो डेंस ओशनिक प्लेट है वो सिंक्स करती है, नीचे जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, प्रोसेस ऑफ सबडक्शन होता है, मतलब सबडक्ट करती है। किसमें सबडक्ट करेगी? नीचे क्या है? नीचे है मैग्मा। क्या है नीचे? मैग्मा है। ठीक है, अब देखो यहाँ पर ये देखो, यहाँ पर ये है आपकी ओशनिक प्लेट और ये आपकी हो गई कॉन्टिनेंटल प्लेट, ये वाली। ठीक है, अब ये प्लेट देखो नीचे जा रही है, जा रही है नीचे, और नीचे यहाँ पे क्या भरा हुआ है, ये मैग्मा भरा हुआ है। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर इस जगह पे ये वाला मैग्मा जब इसके कांटेक्ट में आएगा तो ये भी क्या हो जाएगा, ये भी मेल्ट हो जाएगा, ये वाला एरिया भी मेल्ट हो जाएगा। और मेल्ट होकर के जब ये ऊपर उठेगा, यहाँ पे ऊपर उठेगा, मैग्मा ऊपर जाएगा, तो यहाँ से क्या निकलेगा, यहाँ से आपका निकलेगा वॉल्केनो। यहाँ पे क्या निकलेगा, वॉल्केनो निकलेगा। तो मैग्मा जब ऊपर आएगा तो यहाँ पे निकलेगा वॉल्केनो। दोबारा समझो क्या मैंने बताया, यह है ओशनिक क्रस्ट, यह है आपकी कॉन्टिनेंटल क्रस्ट। ओशनिक क्रस्ट बाहरी है तो नीचे आ गई, नीचे आ गई तो नीचे क्या भरा हुआ है, मैग्मा भरा हुआ है। मैग्मा बहुत ज़्यादा गर्म है तो गर्म के संपर्क में आएगी तो ये वाली प्लेट जो है ये भी एक तरीके से मैग्मा बन जाएगी। भाई अगर लोहे को आप किसी ज-, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर में डाल दो तो वो भी क्या बन जाएगा, वो भी एक तरीके से मेल्ट हो जाएगा। ऐसे ही नीचे जब ये सबडक्ट करती है तो मेल्ट, जो मोल्टन मैग्मा के कांटेक्ट में आती है तो नीचे वाली जो प्लेट होती है वो भी मेल्ट हो जाती है, मेल्ट होकर के मैग्मा बन जाती है। तो मैग्मा जब ये ऊपर जाता है, ऊपर उठेगा, क्योंकि प्रेशर है इसमें, टेम्परेचर है तो प्रेशर भी हाई होगा, ऊपर उठेगा, बाहर निकलने की कोशिश करेगा तो बाहर आएगा वोल्केनो के रूप में। सिंपल सी बात, सब चीज़ क्लियर हो गई होगी। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। अब देखो यहाँ पे है क्या, अब यहीं पे आपकी क्या बनेगी, यहीं पे बन जाएगी आपकी ट्रेंच। ट्रेंच कहाँ बनेगी, जहाँ पे ये सबडक्ट करेगा, ज-, जिस जगह पे सबडक्शन जोन होता है वहाँ पे एक ट्रेंच बनती है। ट्रेंच मतलब गहरी खाई बनती है समुद्र के अंदर, ठीक है, ये ध्यान रखना। जोन ऑफ सबडक्शन जहाँ होता है ना वहीं पे ट्रेंच बनती है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कॉन्टिनेंटल ओशियनिक कॉन्टिनेंटल कन्वर्जेंस। और ओशियनिक ओशियनिक कन्वर्जेंस में क्या होता है, इसमें क्या होगा, देखो ओशियनिक ओशियनिक कन्वर्जेंस में कौन सी प्लेट नीचे जाएगी, कौन सी प्लेट ऊपर जाएगी, जो आपकी हल्की होगी वो नीचे आएगी और जो भारी होगी वो ऊपर आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ओशनिक ट्रेंच फॉर्म, मैंने बताया कि जो ओशनिक ट्रेंच बनेगी अर्थक्वेक भी आएंगे, वोल्केनोज भी आएंगे, क्योंकि ये हमारी है कन्वर्जेंट बाउंड्री, ठीक है, कन्वर्ज हो रही है, ठीक। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ओशनिक ओशनिक में आपके एल्यूशियन आइलैंड हैं, मैरियाना आइलैंड है, ये डेवलप हुए हैं, ठीक है। तो आपकी ओशनिक ओशनिक ये, अब ये कौन कौन ओशनिक जो हमारी मैरियाना और जो एल्यूशियन आइलैंड है ये कहाँ पर है, ये आपके पैसिफिक ओशन में है। पैसिफिक ओशन में जो अलास्का के आसपास का जो एरिया है वहाँ पर आपके, अ, एल्यूशियन आइलैंड पाए जाते हैं, ठीक है। मैरियाना ट्रेंच भी पैसिफिक ओशन में पाई जाती है। तो ये क्या है आपके कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल प्लेट का convergence, sorry oceanic oceanic plate का कन्वर्जेंस यहाँ पर होता है, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हो जो आपके जावा है, सुमात्रा है और जापान आइलैंड है, ये सारे किससे बने हैं, ये आपके सारे आइलैंड जो हैं परिणाम है किसका, ओशनिक ओशनिक प्लेट कन्वर्जेंस का। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और यहीं पर आपको मिलेगा रिंग्स ऑफ फायर, ठीक है। रिंग्स ऑफ फायर यहाँ पे क्यों मिलता है, तो यहाँ पर कन्वर्जेंस होता है। देखो यहाँ पर आपका पैसिफिक प्लेट है, ये आपका क्या है, अ, ये आपका है, अ, नॉर्थ अमेरिकन प्लेट। यहाँ पे कन्वर्जेंस होगा तो जहाँ पे कन्वर्जेंस होगा वहाँ पे वॉल्केनोज बनेगा। तो यहाँ पर आपके कई सारे वहाँ पर ट्रेंचेस भी बनेंगे, वहाँ पे वॉल्केनो भी बनेंगे। तो ये सारी जो बेल्ट है, यहाँ वॉल्केनो मिलेगा, यहाँ वॉल्केनो मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे प्लेट आपस में टकरा रही है भाई, यहाँ टकरा रही है तो यहाँ पे भी वॉल्केनो मिलेंगे, यहाँ भी वॉल्केनो मिलेंगे। यहाँ देखो टक-, ये टकरा रही है इससे, ठीक है, ये टकरा रही है इससे। तो इस तरीके से यहाँ पर क्या है, कन्वर्जेंस हो रहा है। जब कन्वर्जेंस होगा तो ये जो एरिया बन जाएगा ये सारा वॉल्केनो वाला एरिया बन जाएगा। जब वॉल्केनो वाला एरिया बन जाएगा तो यहाँ पे एक तरीके से हमेशा एक फायर जलती हुई मिलेगी आपको, वॉल्केनो में आग होती है, तो इसीलिए इसको हम कहते हैं रिंग ऑफ फायर, क्योंकि एक तरीके से रिंग बनाते हुए चल रहा है, ये रिंग बनाते हुए चल रहा है, ठीक है। तो ये हमारा हो जाता है रिंग ऑफ फायर, क्योंकि यहाँ पे चारों तरफ क्या है, वॉल्केनोज पाए जाते हैं। और यहाँ पे देखो जब कन्वर्जेंस होता है तो मैंने बताया ट्रेंच बनती है। तो देखो यहाँ पे देखो कई सारी ट्रेंच है, पेरू चिली ट्रेंच है, मिड अमेरिकन ट्रेंच है, एलूशियन ट्रेंच है, कुरिल ट्रेंच है, जापान ट्रेंच है, मरियाना ट्रेंच है। तो ये सारी ट्रेंचेस बनती हुई आ रही हैं, जहाँ पे कन्वर्जेंस होगा वहाँ ट्रेंच बनेगी, ये आपको ध्यान रखना है। ट्रेंच मतलब गहरी खाई पानी के अंदर, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। <clears throat> तो इतना समझ में आ गई, आगे आ जाओ।
ये आपके एल्यूशियन आइलैंड है, ठीक है। और अब हम बात कर लेते हैं कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल कन्वर्जेंस। तो कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल कन्वर्जेंस का सबसे बेस्ट एग्जांपल है हिमालयन माउंटेन। जो हमारी यूरेशियन प्लेट है और हमारी जो इंडियन प्लेट है, ये दोनों आपस में टकराई थी, तो हमारी एक तरीके से एक रेंज बन गई थी। जैसे ह्यूज माउंटेन रेंजेस, जैसे आल्प्स हैं, आपका जैग्रोस माउंटेन है और आपका हिमालयन माउंटेन है, ये सारी जो बनी है ये कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल प्लेट कन्वर्जेंस का परिणाम। अब आप कहोगे सर कॉन्टिनेंट से हिमालय कैसे बन गए, तो आप ये देखोगे जैसे ये इस तरफ मूव कर रही है, इस तरफ मूव कर रही है, बीच में मान लीजिए कोई सी है और इस सी में नदियाँ क्या होती हैं, इसमें गाद ला करके भरती रहती हैं। गाद मतलब कई सारे जो कह सकते हैं अवसाद ला करके यहाँ पर डालती रहती हैं। अब जैसे ये प्लेट इस तरफ मूव कर रही है, ये प्लेट इस तरफ मूव कर रही है, तो जब प्लेट मूव कर रही थी तो गाद क्या होंगे, ऊपर आ जाएंगे। भाई गाद क्या होंगे, ऊपर आ जाएंगे। अगर कोई मिट्टी है, मतलब मिट्टी के बीच में आप ऐसे कर रहे हो, इस तरीके लेकर आए हो, तो मिट्टी क्या होगी, ऊपर की तरफ आ जाएगी। तो इसी तरीके से जो गाद थे वो ऊपर की तरफ आ गए और उसी से हमारा क्या हो गया, पर्वतों का निर्माण हो गया, माउंटेन रेंजेस का निर्माण हो गया। तो आपकी पूरी जो बेल्ट है वो आपकी माउंटेन वाली है। मैं आपको अगर डायग्राम होगा इसमें तो दिखा दूंगा। यहाँ देख सकते हो ये जो पूरी बेल्ट है, ये वाली, ये जो बेल्ट पूरी बेल्ट है, ये हमारे माउंटेन के निर्माण की है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, कन्वर्जेंस हुआ है, और जहाँ कन्वर्जेंस होगा वहाँ अर्थक्वेक वाला एरिया भी यहीं मिलेगा आपको। ये सारे जो है ये अर्थक्वेक वाले एरिया हैं, ये सारे अर्थक्वेक वाले एरिया हैं। जैसे जापान है यहाँ पे, आपका इंडिया का जो नॉर्थ वाला पार्ट है, तुर्की वाला पार्ट है यहाँ पे, ये सारे आ, आपको देखो तुर्की में अभी बहुत ज़्यादा तीव्रता का भूकंप आया था। तो क्यों आया था, क्योंकि यहाँ ये प्लेट टू प्लेट कन्वर्जेंस हो रहा है, ठीक है, ध्यान रखना। अब देखो अगला है transform plate boundary. Transform plate boundary क्या होती है, मैंने क्या बताया कि प्लेटें जो है एक दूसरे के आ, कह सकते हो कि अपोजिट में, मतलब रगड़ खा करके, जैसे एक प्लेट ये है, एक प्लेट ये है, तो इस तरीके से रगड़ खा करके मूव कर रही है, तो उसे हम कहते हैं ट्रांसफॉर्म प्लेट बाउंड्री या कंजर्वेटिव प्लेट बाउंड्री। जैसे दो प्लेटें हैं तो एक इस तरफ जाएगी और एक इस तरफ आएगी, ठीक है, आपस में रगड़ खा करके जो जाएंगी। तो यहाँ पर जो है इसको हम स्ट्राइक स्लिप बाउंड्री भी कहते हैं या इसको ट्रांसफॉर्म बाउंड्री भी कहते हैं, ट्रांसफॉर्म फॉल्ट भी कहते हैं। तो ये कई सारे इसके नाम हैं। तो यहाँ पर देखो अब जब आपस में टकरा भी नहीं रही हैं, ना ही डाइवर्जेंस हो रहा है, ना ही कन्वर्जेंस हो रहा है, तो एक दूसरे रगड़ खा के निकल रही है, तो इसीलिए इसको हम कंजर्वेटिव प्लेट बाउंड्री भी कहते हैं, क्योंकि हर एक चीज़ कंजर्व रहती है, ना तो इसमें कोई विनाश होता है, ना कोई ना ही कोई नई चीज़ का निर्माण होता है। तो यहाँ पे इसका जो सबसे अच्छा एग्जाम्पल है वो है आपकी San Andreas fault. San Andreas fault, ठीक है, सबसे अच्छा एग्जाम्पल है इसका सैन एंड्रियास फॉल्ट, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे ये है आपका, यहाँ पर एक प्लेट है, तो ये जो प्लेट है जुआन डी फूका प्लेट है, और यहाँ पर एक है आपकी नॉर्थ अमेरिकन प्लेट, ठीक है। तो जुआन डी फूका प्लेट और नॉर्थ अमेरिकन प्लेट जो है ये एक तरीके से कैसे मूव करती हैं, इस तरीके से मूव करती हैं, ट्रांसफॉर्म प्लेट बाउंड्री बनाती हैं ये इस तरीके से। तो यहीं पे एक बनता है सैन एंड्रियास फॉल्ट बनता है, ठीक है। ये देखो ये बना हुआ है सैन एंड्रियास फॉल्ट। और ये सुनने में ये आता है कि एक समय ऐसा आएगा कि जो आपका सिलिकॉन वैली वाला एरिया है वो western coast coast of USA से अलग हो जाएगा। तो सिलिकॉन वैली वाला एरिया यहाँ पर है, ये जो है क्योंकि यहाँ पे एक बाउंड्री बन रही है, ठीक है, जो बाउंड्री बन रही है तो यहाँ से ये अलग होने के इसके चांसेस हैं यहाँ पर, ठीक है। सैन एंड्रियास फॉल्ट हो गया, ये देखो ये इस तरीके से, ये ये जो यहाँ पर दिख रहा है आपको डायग्राम में, ये दरार बन रही है इस तरीके से, तो ये एरिया कभी ना कभी ये अलग होने वाला है, यानी कैलिफोर्निया जो है यहाँ से अलग हो जाएगा आने वाले टाइम में। सिग्निफिकेंस क्या है इसके? सिग्निफिकेंस है कि इससे हमें ये पता पड़ता है कि जो मेजर लैंडफॉर्म है वो टेक्टोनिक प्लेट के कारण बने हुए हैं। हमने एक तरीके से पहले में पता नहीं था कि माउंटेन कैसे बने हैं, ठीक है, ट्रेंचेस का निर्माण कैसे हुआ, तो अभी हमें ये पता पड़ गया है कि जो है ये सब ये सब किसके द्वारा बने हैं, प्लेट टेक्टोनिक के द्वारा बने हैं। न्यू मिनरल्स कभी कभी क्या होते हैं, जब प्लेटें टकराती हैं तो या मिड ओशनिक रिजेस बनती है, जैसे मान लो डाइवर्जेंट प्लेट है तो मैग्मा जब निकलता है तो अर्थ के अंदर से कुछ नए मटेरियल्स बाहर आ जाते हैं, तो इस तरीके से ये भी हमारा एक सिग्निफिकेंस हो जाता है। कॉपर और यूरेनियम जो है आपको प्लेट बाउंड्रीज के पास में मिलेंगे। प्लेट बाउंड्री मतलब ये जो बाउंड्री है ये ये आपस में टकराती है तो इसके आसपास आपको कॉपर और आपका यूरेनियम, क्योंकि अंदर जो रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेज हैं वो मैग्मा के थ्रू बाहर आ जाते हैं, ठीक है। और इसकी नॉलेज, क्रस्टल प्लेट मूवमेंट के नॉलेज से हम क्या करते हैं, शेप ऑफ लैंड मास हम निकाल सकते हैं फ्यूचर में कि किस तरीके से होगी। मतलब अभी आप देख सकते हो कि आ, हमारा जो इंडिया था तो पहले क्या टिल्ट था, इस तरीके से था, ठीक है। मान के चलो ये हमारा इंडिया है तो इस तरीके से था। अब आप देखते हो बिल्कुल सीधा है, है ना। अब आप देखो इस तरीके से, इस तरीके से है, इस तरीके से। तो पहले ऐसे था, अब देखो ऐसे इसकी एक्सेस जा रही है। तो कहने का मतलब यह है, इससे हम ये पता कर सकते हैं कि फ्यूचर में हमारा इंडिया कैसा होगा, फ्यूचर में हमारे कॉन्टिनेंट कैसे होंगे, इससे हम ये पता कर सकते हैं। If the present trend continue North and South America will separate. अगर इस तरीके से आ, ये मूवमेंट प्लेटें मूवमेंट करती रही तो एक टाइम ऐसा आएगा कि North America South America separate हो जाएंगे, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखनी है। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं comparison between continental drift, sea floor spreading, plate tectonic theory के बारे में। तो यहाँ पे कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी किसने दी थी? अल्फ्रेड वेगनर ने दी थी, ठीक है। और सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी जो है वो आपकी हैरी हैस ने दी थी, ध्यान रखना है। बाकी कन्वेक्शन करंट थ्योरी आर्थर होम्स ने तो आपको पता ही है दी दी थी। प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी जो दी थी वो आपकी मैकेंजी एंड पार्कर ने दी थी, ठीक है।
आगे हम बात करें, जो हमारी कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी है वो मूवमेंट के बारे में बताती है, कॉन्टिनेंट की कॉन्टिनेंट मूवमेंट करते हैं लेकिन क्या रीजन है वो नहीं बताती। ये explain the movement of the oceanic plates only, ये भी एक मूवमेंट के बारे में बताती है सी फ्लोर स्प्रेडिंग, लेकिन ये क्या बताती है, explain the movement of lithospheric plates include both continent और ओशियंस। मतलब ये बताती है कि जो लिथोस्फेरिक प्लेट्स है वो किस तरीके से मूव करती है। इन्होंने तो कॉन्टिनेंट के बारे में बता दी कॉन्टिनेंट कैसे मूव करते हैं, लेकिन ओशियन के बारे में एक्सप्लेन नहीं कर पाए। कौन? ये हमारी कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी और सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी। लेकिन plate tectonic theory ने ये बताया कि ओशियन भी कैसे मूव करते, ओशनिक प्लेट कैसे मूव कर रही है और लिथोस्फेरिक प्लेट कैसे मूव कर रही है। यहाँ पर फोर्स कौन से बताया थे इन्होंने? देखो मैं आपको ये पढ़ा चुका हूँ कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी, इन्होंने जो है चार फोर्स बताए थे, buoyancy, gravity, pole filling force और टाइडल करंट फोर्स, ठीक है। और इन्होंने बताया था कन्वेक्शन करंट, जो कि आपका plate tectonic theory में भी वही चीज़ यूज हो रही है, कन्वेक्शन करंट ही यूज हो रही है, ठीक है। एविडेंसेस क्या हैं? एविडेंसेस मैंने बताए थे आपको, बोटेनिकल एविडेंस होते हैं, फॉसिल एविडेंस हैं आपके, जिगशॉफिट है, पैलियोमैग्नेटिज्म है, ये सारे क्या हैं आपके एविडेंसेस हैं, ठीक है। और आपके यहाँ पर देखोगे तो ocean bottom relief, paleomagnetic rocks, distribution of earthquake and volcanoes, ये किस में है? ये आपके सी फ्लोर स्प्रेडिंग में है। और इसकी हम बात करें plate tectonic की, तो सी ओशनिक बॉटम रिलीफ है, पैलियोमैग्नेटिक रॉक्स है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ अर्थक्वेक्स है, तो ये सारे आप देख लेना एक बार, ये सारी चीज़ें मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। और ये इसका एक्सेप्टेंस नहीं हुआ था क्योंकि एक्सप्लेन नहीं कर पाया कि कॉन्टिनेंट किस रीजन से मूव हो रहे हैं, ये कंप्लीट ही नहीं है, और ये आपकी मोस्ट वाइडली एक्सेप्टेड थ्योरी है, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और यूजफुलनेस क्या है? Help in the evolution of convection current theory. तो भाई ये जो थ्योरी है आपकी कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी, ये बेस है, मतलब इसने ही बताया एक तरीके से कि आदमी को सोचने पे विवश किया, जब सोचने विवश किया तभी तो कन्वेक्शन करंट थ्योरी आई थी कि, कि हमारे कॉन्टिनेंट जो हैं किस तरीके से मूव हो रहे हैं। ये एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे जो हमारे वैगनर साहब हैं, ये मूव नहीं, मतलब ये एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे कि कॉन्टिनेंट मूव कैसे हो रहे हैं। इसी के बेस पे हमारी आई थी कन्वेक्शन करंट थ्योरी या सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी, जो इन्होंने बताया था कि जो कॉन्टिनेंट मूव होते हैं वो कन्वेक्शनल करंट से मूव होते हैं। और ये तो आपको पता ही है कि हमारे ज्योग्राफिकल फीचर्स कैसे बने, माउंटेन कैसे बने और सी कैसे बने या ट्रेंचेस कैसे बनी, तो इन सब चीज़ों के बारे में ये बताता है आपका plate tectonic theory. तो आज के वीडियो में सिर्फ इतने ही काफ़ी है, और आई होप कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। और वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, have a nice day.